Hello everyone, welcome back to online study zone. आज आपको बीपीएससी के लिए सेट नंबर हम फोर प्रोवाइड करा रहे हैं, यानी कि bihar current affairs के सेट नंबर चार के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। अगर आपने इससे पहले के बाकी के सेट्स को नहीं देखा है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए, वहां पे आपको सारी वीडियो एक साथ देखने को मिल जाएगी। तो चलिए हम शुरू करते हैं और उम्मीद करता हूं कि आप एंड तक वीडियो के साथ बने रहेंगे, तभी आपको फ़ायदा होने वाला है। और यहाँ पे जो क्वेश्चंस आपको कराए जा रहे हैं वो बिल्कुल एग्जाम्स ओरिएंटेड है और एग्जाम्स में आपको डेफिनेटली देखने को मिलेगा। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न ये कि खबरों में रही बिहारी बेटी, जो कि आरती का संबंध किससे है? तो बिहारी बेटी के नाम से ये प्रसिद्ध हैं आरती, जिनका संबंध है क्रिकेट से। ठीक है, क्रिकेट से, ये चीज़ याद रखिएगा। राज्य खाद्य सुरक्षा इंडेक्स में बिहार की रैंकिंग क्या है? तो बिहार की रैंकिंग इसमें तेरहवीं है। बिहार की रैंकिंग क्या है? तेरहवीं है, ये याद रखना है। ठीक है, तेईस सितंबर को रामधारी सिंह दिनकर की जयंती मनाई गई, इनका संबंध किस क्षेत्र से? तो देखिए, तेईस सितंबर को प्रत्येक वर्ष रामधारी सिंह दिनकर की जयंती मनाई जाती है, जिनका संबंध बेगूसराय से है। कहाँ से? बेगूसराय से। और रामधारी सिंह दिनकर फेमस क्यों है? तो प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करता, यानी कि बिहारी जो थे वो प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करता थे। किस किस चीज़ के लिए? तो उर्वशी के लिए इनको ये पुरस्कार दिया गया था, ये ध्यान रखिएगा। और बेगूसराय फेमस क्यों है? तो सोरा के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, माना जाता है, इसे याद रखिएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पटना हाईकोर्ट में कितने नए जजों की नियुक्ति की गई है? हाल ही में पटना हाईकोर्ट में कितने नए जजों की नियुक्ति की गई थी? तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा आठ, राइट, आठ यहाँ पे करेक्ट है। अच्छा, पटना हाईकोर्ट के अभी वर्तमान में जो मुख्य न्यायाधीश हैं उनका नाम क्या है? संजय करोल, ये याद रखिएगा, संजय करोल। इसे पहले भी आपको बताया गया था। आगे बढ़ते हैं और अगला सवाल है, मिसेस एशिया इंटरनेशनल का खिताब जीतने वाली सुचिता सिंह, क्या नाम है? सुचिता सिंह, बिहार के किस जनपद से संबंधित है? तो इनका संबंध पटना से है, पटना से। और पटना में एक और चीज़ याद रखिएगा कि पहला खादी मॉल जो है वो पटना में ही खोला जा रहा है, पटना में ही खोला जा रहा है, राइट। तो सुचिता सिंह का संबंध किससे होगा? पटना से होगा, ये याद रखना है। और अगला सवाल देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस जनपद में काले हिरणों को बचाने हेतु एक अभ्यारण्य बनाया जाएगा? तो काले हिरणों को बचाने के लिए एक अभ्यारण्य बनाया जा रहा है, कहाँ पे? बक्सर में, बक्सर में। अच्छा, बक्सर और कैमूर से आपको बताया गया था साइलो गोदाम, चावल के लिए साइलो गोदाम बनाया जा रहा है, जो कि भारत में सबसे बड़ा साइलो गोदाम होने वाला है। और बिहार में आपका बक्सर ये कैमूर में हो जाएगा, राइट, ये ध्यान रखिएगा। और बक्सर से संबंधित एक और प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं कि विकेंद्रीकृत जैव चिकित्सा अपशिष्ट भस भस्मक भस्मक का जो कि वर्चुअल रूप से उद्घाटन कहाँ पे किया गया? बक्सर में ही किया गया। तो एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होगा, इसे अच्छे से याद रखिएगा। हाल ही में चर्चा में रहा देखिए यहाँ पे क्या है कि दिधवारा, दिधवारा प्रखंड जो कहाँ स्थित है, हाल ही में चर्चा में था दिधवारा प्रखंड, ये पड़ता है सारण में। अच्छा, ये फेमस क्यों था, हाल ही में चर्चा में क्यों था? तो 30 सितंबर 1925 को गांधी जी यहाँ पर आए हुए थे और इस वजह से यहाँ पर 2021 में इसको विकसित करने की चर्चा की जा रही थी। तो इस चीज़ को यहाँ पे याद रखना है, ठीक है। किस लिए प्रसिद्ध था? तो गांधी जी यहाँ पे विजिट किए थे, जिस वजह से ये फेमस था, राइट। नेक्स्ट वन है कि किस जनपद में पहली फार्मर प्रोड्यूसर चाय, ठीक है, फार्मर, फार्मर प्रोड्यूसर चाय कंपनी स्थापित की जाएगी। तो फार्मर जो कि प्रोड्यूसर चाय स्थापित की जाएगी कहाँ पर? किशनगंज में। किशनगंज, ये याद रखना है, इंपॉर्टेंट रहने वाला है। और वैसे भी आपको पता है कि बिहार में सबसे ज़्यादा जो चाय की खेती होती है वो किशनगंज में ही होती है, तो इस तरह से भी हम याद रखेंगे। बिहार के किस गणितज्ञ ने 2500 से ज़्यादा मैथ्स के फार्मूले बना करके golden book of world record, golden book of world record में नाम दर्ज कराया? ध्यान दीजिएगा वो गणितज्ञ कौन है जो कि अढ़ाई हज़ार से ज़्यादा मैथ्स के फार्मूले बनाकर इन्होंने golden book of world record में अपना नाम दर्ज कराया, तो किसलय शर्मा, ठीक है, किसलय शर्मा, ये याद रखना इंपॉर्टेंट होगा, किसलय शर्मा। बिहार में शुरू की गई नव्या जो नामक योजना, इसका संबंध किससे है? तो नव्या नामक योजना का संबंध हो जाता है स्वास्थ्य दशाओं के लिए स्टार्ट किया गया था नव्या योजना, ठीक है। किस जनपद में फायर क्ले का विशाल भंडार, फायर क्ले का विशाल भंडार पाया गया है कहाँ पर? भागलपुर में। भागलपुर यहाँ पे राइट होगा। देखिए भागलपुर से संबंधित हम यहाँ पे कुछ और भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख सकते हैं, जैसे पहला आपका पक्षी जो प्रदर्शन प्रशिक्षण कार्यक्रम होगा वो आपका भागलपुर में ही होगा, ठीक है। भारत का दूसरा जो डॉल्फिन रिसर्च बनाया जाएगा, डॉल्फिन, डॉल्फिन रिसर्च सेंटर, वो आपका भागलपुर में होगा। तो पहला कहाँ पे? तो पहला आपको पता है कि भारत का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर पटना में बनाने की घोषणा की गई थी। और यहाँ पे हमने बात किया था फायर क्ले का विशाल भंडार भागलपुर में, लेकिन याद रखिएगा कि हाल ही में भारत में सबसे ज़्यादा जो स्वर्ण भंडार मिला है, यानी कि बिहार का सबसे ज़्यादा कह सकते हैं, या फिर भारत का भी सबसे ज़्यादा, क्योंकि बिहार अब यहाँ पे जमुई अकेले चौवालीस प्रतिशत से ज़्यादा आपका स्वर्ण का भंडारण यहाँ पे हो गया, ठीक है, अकेले। तो स्वर्ण भंडारण में जमुई यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहने वाला, क्लियर। और भागलपुर से संबंधित तो आपको बताया गया था इसको सिल्क सिटी के नाम से जाना जाता है, तो ये आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है कि केंद्र सरकार द्वारा भारत का सबसे बड़ा फूड पार्क कहाँ बनाने की घोषणा की गई है? भारत का सबसे बड़ा फूड पार्क कहाँ बनाने की घोषणा की गई है? तो मोतीपुर ब्लॉक मुजफ्फरपुर, मोतीपुर ब्लॉक मुजफ्फरपुर, ठीक है, ध्यान रखिएगा केंद्र सरकार द्वारा भारत का सबसे बड़ा फूड पार्क कहाँ बनाए जाने की घोषणा की गई है? तो मोतीपुर ब्लॉक मुजफ्फरपुर में। विधान परिषद में नेशनल ई विधान एप्लीकेशन, जिसको नेवा कहा जाता है, नेशनल ई विधान एप्लीकेशन नेवा को लागू करने वाला पहला राज्य कौन बना? तो पहला राज्य बना बिहार, पहला राज्य बना बिहार। और बिहार में इथेनॉल संवर्धन नीति 2021 लाने वाला पहला राज्य आपका यही बना है, तो ये आपको याद रखना है। भारत का पहला ज्योतिष चिकित्सा ओपीडी कहाँ खोला गया? तो ज्योतिष चिकित्सा ओपीडी कहाँ पे खुला है? दरभंगा में। और दरभंगा में पहला flow, आ, floating solar power plant भी बनाया गया है, ये याद रहेगा। दूसरा कहाँ पे? दूसरा सुपौल में, ये इंपॉर्टेंट रहेगा सुपौल में।
आगे देखिए, कृषि हैकथॉन आयोजित करने वाला भारत का पहला कृषि विश्वविद्यालय कौन सा बना? कृषि हैकथॉन आयोजित करने वाला भारत का पहला कृषि विश्वविद्यालय कौन बना है? तो बिहार कृषि विश्वविद्यालय सबौर भागलपुर, ठीक है, भागलपुर का जो विश्वविद्यालय है बिहार कृषि विश्वविद्यालय, वो हैकथॉन, कृषि हैकथॉन आयोजित करने वाला भारत का पहला ऐसा विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी बन चुका है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट है कि भारत का पहला बापू टावर जो कि 120 फीट ऊंचा, इसका निर्माण कहाँ पर किया गया? तो बापू टावर गर्दनी बाग पटना, गर्दनी बाग पटना, ये याद रखेंगे। भारत की पहली आवासीय स्पोर्ट्स अकादमी कहाँ स्थापित की जा रही है? तो पटना में ही स्थापित किया जा रहा है, इसे भी याद रखिएगा। और नेक्स्ट वन जो कि आज की इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है कि भारत का पहला बुद्ध स्मारक दर्शन संग्रहालय कहाँ बनाया जा रहा है? बुद्ध सॉरी बुद्ध सम्यक दर्शन है, बुद्ध सम्यक दर्शन संग्रहालय कहाँ बनाया जा रहा है? तो ये आपका वैशाली बिहार में, ठीक है, वैशाली बिहार में। अब आपसे एक छोटा सा क्वेश्चन ये है, बात यहाँ पे बुद्ध की की गई है तो बुद्ध से संबंधित जो भी जानकारी आपको पता हो, जैसे इनका जन्म कब हुआ था, कहाँ पर हुआ था, इनकी मृत्यु कब हुई, और साथ ही साथ इनकी मृत्यु कहाँ हुई, इन्होंने अपना प्रथम उपदेश कहाँ पे दिया, प्रथम उपदेश को क्या कहा जाता है, तो इनसे संबंधित जो भी जानकारी आपको पता हो, छोटे-छोटे पॉइंट्स जो एग्जाम्स में पूछे जाते हैं वो कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि देख सकते हैं कितने चीज़ें आप जानते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा जितने आप करेंगे उतना अच्छा होगा, और हम कमेंट को पिन कर देंगे, ठीक है, ताकि आपकी कमेंट सबसे ऊपर हो। तो आप कोशिश करिएगा कि सबसे अच्छा और सबसे ज़्यादा लिखने की। तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं और भी कुछ ज़्यादा प्रश्नों के साथ। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिए, ताकि आपको इसी तरह की रोज़ाना न्यू वीडियोस और न्यू current affairs मिलती रहे। तो thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.